Does God exist? क्या भगवान है? अगर है भगवान तो भगवान कहां पर है? ये एक ऐसा सवाल है ना जो सवाल के जवाब माइट भी आप लोग काफी अरसे से ढूंढ रहे होंगे। हर कोई आपको अपनी खुद की माइथोलॉजिकल बिलीफ से कुछ ना कुछ समझा रहा होगा, जैसे आप मान रहे होंगे, कुछ लोग नहीं मानते होंगे। बट शायद आज मैं जो लॉजिक के साथ आपको कुछ चीज़ समझाने की कोशिश करूंगा, मेरा ये मानना है कि जब तक ये वीडियो खत्म होगा ना, तब तक आपको मेरा आंसर पता चल जाएगा। साइंस में दो थियरी है। Theory number one, where there is a cause there is an effect. मतलब जहां पर एक कॉज है, हर एक कॉज का कुछ ना कुछ इफेक्ट होता है। For example, if sun is the cause, अगर सन कॉज है तो सनलाइट जो है ना वो इफेक्ट है। ओके, क्लियर? अगर गोल्ड एक कॉज है तो जो ज्वेलरी है वो उसका एक इफेक्ट है। लेट से सैंड एक कॉज है, मिट्टी अगर एक कॉज है तो पॉट जो है ना उसका इफेक्ट है। तो सबसे बड़ा सवाल यह है कि इतने सारे ह्यूमंस जो हम हमारे आसपास हमारी जिंदगी के अंदर देख रहे हैं, वो अगर मैं उसे इफेक्ट के अंदर कंसिडर करूं तो एक बात तो बहुत श्योर है कि इतने सारे इफेक्ट का कोई ना कोई तो कॉज है ही है। इसका मीनिंग ये है कि गॉड डू एग्जिस्ट। अब सबसे बड़ा सवाल ये है कि अगर भगवान है तो भगवान कहां पर है? Okay, theory number two says that कि effect is nothing but just a part of a cause. Effect और कुछ नहीं है, सिर्फ कॉज का एक पार्ट है। मतलब सनलाइट और कुछ नहीं है, सन का एक पार्ट है। ज्वेलरीज और कुछ नहीं है, गोल्ड का एक पार्ट है। पॉट और कुछ नहीं है, सैंड का एक पार्ट है। मतलब कि आप जिस भगवान को ढूंढ रहे हो ना, ये जो सारे इफेक्ट आपके आसपास आपको दिख रहे हैं, ये और कुछ नहीं है, उस भगवान का एक पार्ट है। Effect is nothing but just a part of the cause. तो भगवान मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारा जिसके अंदर आप मानते हो कि है, वो होंगे। तो रियल भगवान के अगर अंश को देखना हो तो आसपास इधर उधर कहीं पर भी ढूंढने की जरूरत नहीं है। आपके आसपास में जो इंसान है ना, वो और कोई नहीं, भगवान का ही एक अंश है।
तो बस अब एक मोमेंट के लिए सोचो कि अगर आपके आसपास ही भगवान है तो क्या अब आप किसी को कोई नेगेटिव सजेशन दे पाओगे? किसी का आप अब चीटिंग के साथ, रॉन्ग इंटेंशन के साथ कुछ फाइनेंशियली मैनिपुलेशन कर पाओगे? किसी को आप क्या हर्ट कर पाओगे? किसी के साथ क्या इमोशनल मैनिपुलेशन कर पाओगे? आप बोलोगे नहीं, क्यों? बिकॉज जिन चीज़ को आप बाहर की दुनिया में ढूंढ रहे हो ना, वो आपके आसपास ही है।